आज दोस्तों हम तवा पर ब्रेड पिज्ज़ा बनाएंगे, वो भी tricky foods की ट्रिक के साथ। यानी कि इसे हम इस तरीके से सेकेंगे कि जो हमारी ब्रेड है वो अच्छी तरीके से सिक भी जाए, पर जो उसके ऊपर का चीज़ है वो भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। कभी कभी क्या होता है, जब इसे हम तवे पर बनाते हैं तो इसके ऊपर की जो चीज़ होती है वो अच्छी तरीके से मेल्ट नहीं होती। यही एक समस्या होती है, जब हम तवे पर बनाते हैं तो कहते हैं उतना स्वादिष्ट नहीं बना। अरे भाई, अगर उस टेक्निक के साथ बनाएंगे तो जाहिर सी बात है वो अच्छी तरीके से सिकेगा भी और उसके ऊपर का जो चीज़ है वो भी अच्छी तरीके से मेल्ट होगा। और इस ब्रेड पिज्ज़ा में कुछ खास इंग्रेडिएंट्स डालेंगे जिसकी वजह से जो ये ब्रेड पिज्ज़ा है वो और भी जूसी बनेगा और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगा। अच्छा, मैं एक दिखा देता हूँ, ये देखिएगा ये अंदर से कितना जूसी है। अरे भाई, इसके अंदर मैंने कुछ एक्स्ट्रा इंग्रेडिएंट्स डाला है जिसकी वजह से काफ़ी जूसी है। मुझे उम्मीद है कि ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर करें। फिलहाल इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं और नोट कर लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए सबसे पहले हम चीज़ लेंगे। मैंने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ ली है जो कि इजीली मार्केट में मिल जाती है। और यहाँ पर लेंगे हम कुछ हर्ब्स। मैंने यहाँ पर ओरिगानो हर्ब्स लिए हैं, आप चाहें तो मिक्स हर्ब्स भी ले सकते हैं। फिलहाल मैंने सिर्फ ओरिगानो हर्ब्स लिया है। इसी के साथ शिमला मिर्च, जिसको मैंने इस तरीके से लंबा लंबा काट लिया है। आपके पास और भी प्रकार की शिमला मिर्च हो जैसे कि लाल या पीली, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ टमाटर, जिसे मैंने इस तरीके से छोटा छोटा काट लिया है, बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं, बस इसी साइज़ में काटा है। और ऑलिव्स अगर हैं तो डालिएगा, नहीं है तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, ऑप्शनल है बिल्कुल। इसी के साथ प्याज, प्याज भी मैंने चॉप कर लिया है इस तरीके से। और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, इसका स्वाद काफ़ी अच्छा आएगा, इसको स्पाइसी भी करेगा। और इसी के साथ इसमें डालेंगे हम मेयोनीज। मेयोनीज इसके स्वाद को और फ्लेवर को बहुत ही रिची कर देगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनाएगा। जब आप इसे डालेंगे तो फिर आप देखेंगे खुद ब खुद इसका स्वाद काफ़ी अच्छा आएगा और इसका जो फ्लेवर है वो भी काफ़ी हद तक बढ़ जाएगा। इसी के साथ डालेंगे हम बीवा का यहाँ पास्ता एंड पिज्ज़ा सॉस। आप किसी भी प्रकार के पास्ता या पिज्ज़ा सॉस का यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर बीवा का ले रहा हूँ। अब लेंगे एक हम चॉपिंग बोर्ड और यहाँ पर मैंने लिए हैं चार ब्रेड। ब्रेड मैंने सॉफ्ट और अच्छी वाली ली हैं। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब भी आप ब्रेड यूज़ करें तो साफ फ्रिज में बिल्कुल ना रखें, ताज़ी ब्रेड यूज करें। अब ब्रेड के ऊपर लगा देंगे पास्ता एंड पिज्ज़ा सॉस। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं, बहरहाल बीवा का काफ़ी स्वादिष्ट लगता है मुझे, तो मैंने इसका ले लिया है। अब इसको हम फैला लेते हैं, चारों तरफ अच्छी तरीके से फैला लें ताकि जो इसका स्वाद है वो चारों तरफ बराबर रहे और काफ़ी स्वादिष्ट लगे। तो आप फैलाने में कंजूसी बिल्कुल ना करें, आसानी से इसे फैला लें। अब पिज्ज़ा सॉस इसके ऊपर फैला लिया है तो अब डाल देंगे इसके ऊपर हम प्याज। प्याज आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से डाल सकते हैं, ज़्यादा खाना चाहें तो थोड़ी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, कम खाना चाहें तो बस इतना ही रखें। इसी के साथ इस पर लगा देंगे शिमला मिर्च। अपने हिसाब से आप कोई भी सब्जी इसमें ऐड कर सकते हैं। फिलहाल मैं बहुत ज़्यादा सब्जियां ऐड नहीं कर रहा हूँ, जो ईजिली मार्केट में मिल गई हैं बस वही मैंने यूज़ की हैं। और अब डाल देंगे इसके ऊपर हम टमाटर। इसी के साथ दो साल पहले मेरे रखे हुए ऑलिव्स हैं जो इस समय काम आ रहे हैं। जी हाँ, इनकी लाइफ काफ़ी होती है, लगभग तीन साल तक इनकी लाइफ होती है। तो मेरे तो ये दो साल पुराने हो चुके हैं। खैर मैंने डाल देता हूँ, रखे रखे और ख़राब हो जाएंगे। और अब डाल देते हैं इसके ऊपर हम ओरिगानो हर्ब्स। अगर आपके पास मिक्स हर्ब्स है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। इसी के साथ इसके ऊपर डाल देंगे हम मेयोनीज। आप मेयोनीज किसी भी कंपनी की ले सकते हैं, सारी की सारी मेयोनीज अच्छी और स्वादिष्ट ही होती हैं। बस मैं इसे दाब दाब के निकाल लेता हूँ। वैसे भी निकालने में थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ रही है, खैर निकल आएगा आसानी से।
बस आप इस तरीके से निकाल लीजिएगा, ये देखिएगा। और अब इसको हल्का सा इसके ऊपर स्प्रेड कर देते हैं। आराम से करें ताकि जो bread pizza पर मेयोनीज का स्वाद है वो सब तरफ बराबर आए। तो थोड़ा सा अच्छी तरीके से फैला लें। और अब डाल देंगे फिर से इसके ऊपर हम ओरिगानो हर्ब्स, इसी के साथ चिली फ्लेक्स। आप अपने हिसाब से चिली फ्लेक्स की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी चाहें तो थोड़ा सा और बढ़ा लें, आप इसकी जगह हरी मिर्च का प्रयोग भी कर सकते हैं। और अब डाल देंगे इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक, ताकि जो हमारे bread pizza का स्वाद है वो बैलेंस हो जाए। और अब डालेंगे इसके ऊपर हम मोज़रेला चीज़। सारी की सारी ब्रेड दूर दूर लगी हैं तो इन्हें आपस में चिपका लेंगे। और अब इसके ऊपर हम कद्दूकस करके डालेंगे। यहाँ पर आप चाहें तो बड़ा बड़ा कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं, चाहें तो छोटा छोटा, क्योंकि बाद में होना सबको मेल्ट ही है। तो मैं यहाँ पर छोटे वाले कद्दूकस से ही इसे कद्दूकस करके डाल दे रहा हूँ। यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि इसमें सबसे अच्छा स्वाद मोज़रेला चीज़ का ही आता है, क्योंकि वो बहुत ही अच्छी तरीके से खिंचता है और चीज़ की अपेक्षा। अभी थोड़ा सा चीज़ बच गया है। और अब इसके ऊपर फिर से डाल देंगे हम चिली फ्लेक्स, ताकि ऊपर से इसकी सुंदरता बढ़ जाए। अब bread pizza के ऊपर कुछ नहीं डालना है, बस इसको हमें सेंकना है। तो मैं इसको अवन में भी सेंकूंगा और तवे पर भी। तो फिलहाल हम सबसे पहले तवे पर सेंक लेते हैं। तो इसकी एक ट्रिक है, उसके लिए मैं यहाँ पर बटर पेपर ले लेता हूँ। और अब इसको हम इस तरीके से जो इसके ऊपर फैला लेंगे। ध्यान रखिएगा जो इसके नीचे गैस जल रही है वो इस बटर पेपर को ना टच करने पाए, नहीं तो बटर पेपर जल्दी से जल जाएगा। अब इसके ऊपर हम पानी डाल देते हैं ताकि बटर पेपर जल्दी से जो गर्म ना हो और जो हमारी ब्रेड है वो आसानी से सिके और जो इसके ऊपर चीज़ है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। अब इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है उसे हम फेंक देते हैं एक साइड। अब इसको गैस पर रख देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर देंगे। अब इसके ऊपर हल्का सा हम बटर लगा लेंगे, आराम से मेल्ट हो जाएगा बटर। और अब इसके ऊपर रख देंगे हम दोनों bread pizza को। यहाँ पर सिर्फ दो ही आ पा रही हैं, इसलिए मैं दो रख दे रहा हूँ। फिलहाल आप एक एक करके भी सेंक सकते हैं। और अब इसको हम ढक्कन से पूरी तरीके से कवर कर देंगे ताकि कहीं से भी जो इसकी हीट है वो बाहर ना निकले और आसानी से जो मोज़रेला चीज़ है वो मेल्ट हो जाए। और बाकी के दो बचे हुए हैं, इनको रखेंगे हम अवन के अंदर। तो दोनों को रख देते हैं इस जाली के ऊपर और बची हुई चीज़ भी इसके ऊपर डाल देते हैं। और ये गए अवन के अंदर। जब तक वो सिक रहे हैं तब तक इन्हें सेंक लेते हैं। देखिएगा धीरे धीरे जो चीज़ है वो मेल्ट हो रहा है। ये देखिएगा चीज़ कितनी आसानी से मेल्ट हो गया है और नीचे से ये जली हुई भी नहीं है, क्योंकि नीचे मैंने पहले ही पानी लगा लिया था, तो आसानी से धीरे धीरे सिकते गए। अब इसको निकाल लेते हैं। अब इसको बड़ी आसानी से छुटा लीजिएगा। ये देखिएगा कितनी आसानी से निकल आ रहा है। ये देखिएगा एक मैंने निकाल लिया है, इसको पीछे से भी दिखा देता हूँ। ये देखिएगा बिल्कुल भी नहीं जले और आसानी से सिके हैं। और जो हमारी चीज़ है वो भी मेल्ट हो गई। अगर इसके अंदर चीज़ मेल्ट ना हुई तो भाई सब बेकार है, पिज्ज़ा का स्वाद तो बिल्कुल बेकार हो जाता है। तो चीज़ का मेल्ट होना बहुत ज़रूरी है। अब जो अवन में रखे थे उन्हें भी निकाल लेते हैं। ये देखिएगा भाई अवन का जो चीज़ है वो और भी अच्छी तरीके से मेल्ट हुआ। अब भाई वो अवन है और ये हमारा जो है पैन है, तो पैन में और अवन में थोड़ा सा तो अंतर रहता है। खैर बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है, क्योंकि दोनों पर ही अच्छी तरीके से चीज़ मेल्ट हो चुका है और जो इसके अंदर की मेयोनीज है वो भी अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। अब मुझे उम्मीद है कि जब भी आप bread pizza या कोई भी पिज्ज़ा बनाएंगे तो इस तरीके से आप बटर पेपर का ज़रूर उपयोग करेंगे। और जब आप एक बार बटर पेपर का उपयोग करें तो अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें कि उसके बाद आपका जो पिज्ज़ा है वो कैसा बना।
और अगर ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर लें और इसके बगल का जो घंटा है यानी कि बेल आइकन उसे भी दबा दें ताकि इसी तरीके से नई नई रेसिपी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। और इस वीडियो पर अंत तक बने रहने के लिए आपका दिल से thank you.